Algebra क्या है, algebra कहाँ से निकला है, algebra का लफ्ज़ कब, कैसे और क्यों यूज़ किया गया, algebra data science में कैसे हेल्प करता है, algebra Machine लर्निंग के अंदर कैसे हेल्प करता है, algebra होता क्या है, इक्वेशंस क्या होती हैं, फ्रैक्शंस क्या होती हैं, आपका वेरिएबल क्या होता है, एक्सपोनेंट क्या होता है। देयर आर मेनी थिंग्स जो आपको सीखनी पड़ती हैं when you are learning mathematics. और mathematics क्यों ज़रूरी है? क्योंकि आपने data science को सीखना होता है या artificialintelligence के अंदर आप डीप डाइव करने वाले हैं। तो artificialintelligence और data science के इंजीनियर्स काफ़ी दुनिया में मौजूद हैं, दुनिया के अंदर बहुत नंबर्स के अंदर मौजूद हैं, लेकिन बहुत कम लोग हैं जिनको mathematics के ऊपर अबूर हासिल है, ख़ासतौर पे बेसिक से एडवांस mathematics के ऊपर। इसी वजह से ये जो मैथ की सीरीज़ है ये आपको डिफरेंट चीज़ें सिखा रही है। Algebra जो है is one of the main ingredients जो mathematics के अंदर यूज़ किया जाता है to learn some patterns in data science और कुछ प्रेडिक्शन के लिए, और ख़ास तौर पे प्रेडिक्टरी एनालिसिस या प्रेडिक्टिव एनालिसिस के लिए हम इसको यूटिलाइज करते हैं। हम बिल्कुल ज़ीरो से स्टार्ट करने वाले हैं क्योंकि इस सीरीज़ का नाम भी Zero to Math है, and then I will actually take you from zero to advance level कि algebra किस तरीके से data science में हमें हेल्प करता है। यहाँ पे ये स्क्रीन आपके पास शेयर हो रही होगी, इसके अंदर आप देख सकते हैं कि हमारे पास, अ, algebra जो है किस तरीके से काम करता है और कौन-कौन सी ऐसी हमारे पास टेक्निक्स हैं जिसको हम समझते हुए algebra के ऊपर अपना जो हाथ है वो सेट कर सकते हैं। अ, मैं यहाँ पे अब आपको पहला क्वेश्चन ये करता हूँ कि algebra आपके मुताबिक है क्या, क्या होता है algebra और ये लफ्ज़ कहाँ से निकला है। क्यूरोसिटी आपके माइंड में है कि algebra क्या होता है और कहाँ से निकला है, लेकिन now I will let you know in brief words. Algebra जो है ब्रांच ऑफ mathematics है, ठीक है, that uses symbols and letters, यानी कि जब mathematics में नंबर्स के साथ सिंबल्स भी आना स्टार्ट हो जाएं या लेटर्स भी आना स्टार्ट हो जाएं तो उसको हम algebra कहते हैं। ये क्या करता है, ये क्वांटिटीज़ को डिस्क्राइब करता है या एनालाइज करता है यूजिंग डिफरेंट फार्मूले एंड इक्वेशंस। इक्वेशंस और फार्मूला का यूज़ करके ये डिफरेंट क्वांटिटीज़ को, अ, मद्देनज़र रखते हुए हम इसको एनालाइज करते हैं। और ये एक पजल की तरह है। लाइक फॉर एग्जांपल अगर हम किसी अननोन वैल्यू को फाइंड आउट करना चाहते हैं तो हम एक इक्वेशन बनाते हैं और उसके, उसके अंदर डिफरेंट रूल्स को देखते हुए हम एक अननोन वैल्यू को तसव्वुर करते हैं। मैं एक मिसाल देता हूँ आपको, बड़ी देसी एग्जाम्पल। आपके पास दो सौ रुपये ईदी है और आपने कैसे कैलकुलेट की है, ईद के दौरान आपको दस लोग ईदी दे के गए बीस बीस रुपये, ठीक है, बीस बीस रुपये ईदी दे के आपके पास टोटल कितनी हो गई, बीस मल्टीप्लाइड बाई टेन दो सौ हो गई। अब आपकी छोटी सिस्टर को हर बंदा दस दस रुपये ईदी दे के गया और टोटल दस बंदे ईदी दे के गए हैं, तो आपने ये फाइंड आउट करना है कि आपकी छोटी सिस्टर के पास कितने रुपए हैं, ठीक है। So on the other side आपको ये नहीं पता कि टोटल कितना है, but on the one side you know कि दस लोग आपकी सिस्टर को ईदी दे के गए हैं।
So now you can have an idea कि दस लोग मुझे भी दे के गए, मुझे बीस रुपये दिए तो मेरे पास दो सौ है, अगर उसको दस दिए तो उसके पास कितने होंगे। So these kind of small equations you can actually calculate by using different kind of mathematical tools, जिसमें सबसे पहला algebra आता है और algebra इसी तरह की कन्फ्यूजन्स को दूर करने के लिए हमारी हेल्प करता है। अब अगर यहाँ पे algebra को हम एक पजल सॉल्व करने के लिए तसव्वुर करें, then you can have an idea you need to find a missing number एक इक्वेशन के अंदर। मैं यहाँ पे एक छोटी सी मिसाल आपके सामने डिस्कस करता हूँ। If you have five plus question mark equal to ten, तो आपके पास algebra आपको हेल्प आउट करता है टू फाइंड आउट कि मिसिंग नंबर क्या है आपके पास, फाइव है। तो फाइव यहाँ पे आएगा, क्यों? क्योंकि हमारे पास टेन भी है यहाँ पे और इस साइड पे हमारे पास five plus something is equal to ten, तो हमें पता है five plus five equal to ten होता है। इसी तरीके से बड़ी इक्वेशंस को जब हम देखते हैं तो algebra के अंदर हमें उनको रिजॉल्व करना पड़ता है और कन्फ्यूजन को दूर करना पड़ता है यूजिंग सम मैथमेटिकल टूल्स। अच्छा, ये बेसिक algebra की डेफिनेशन है, यानी कि आप क्या करते हैं, सिंबल्स, कोई भी सिंबल्स हो सकते हैं, there are many symbols out there जो डिफरेंट लैंग्वेजेस से उठाए गए हैं, तो उनको भी आप यूज़ कर सकते हैं। आई का सिंबल बड़ा यूज़ होता है, समेशन का होता है, there are many other tools, many other symbols. और फिर हमारे पास कुछ लेटर्स होते हैं, लेटर्स यानी कि A B C D F G H I J K L M N O P Q R S T U V W X Y Z, इनमें से, and which represent the numbers, उनको हम नंबर्स के इक्वल लिखते हैं, एंड क्वांटिटीज, क्वांटिटीज के इक्वल भी, इन फार्मूला एंड इक्वेशन। अब इस पूरे डेफिनेशन के अंदर कुछ कीवर्ड्स यूज़ किए गए हैं और उन कीवर्ड्स को हम अब मद्देनज़र रखते हुए देखते हैं कि हम उन कीवर्ड्स को किस तरीके से, किस अंदाज से जो है वो लेके चल सकते हैं। उसको बताने के लिए मैं अपनी नोटबुक आप लोगों के सामने लाता हूं और यहाँ पे हम कुछ जो कीवर्ड्स हैं उनको पहले डिफाइन करते हैं ताकि हमारी डेफिनेशन जो है वो क्लियर हो जाए, and then we will move forward. तो नोटबुक्स मैंने आपको पहले भी बोला कि आप अपनी नोटबुक्स जो हैं उन्हें ऑन रखें, ऑन से मुराद है कि उन पे लिखने के लिए तैयार रहें। And now we are going to see, मैं अपनी टैबलेट जो है उसको सेट कर लूँ, just a minute, and here we go. Okay जी, ये मेरी नोटबुक आपके सामने शेयर हो रही है and you can actually view that. हमारे पास जो algebra है इसके अंदर काफ़ी जो डिफरेंट टर्मिनोलॉजीज़ हैं वो यूटिलाइज़ की जाती हैं। सबसे पहली जो की वर्ड है हमारे पास, that is called arithmetic. Arithmetic, arithmetic क्या होता है? अरिथमेटिक ब्रांच ऑफ mathematics है, ये भी ब्रांच ऑफ mathematics है that deals with the basic operations. कौन से बेसिक ऑपरेशंस के साथ डील करती है ये ब्रांच ऑफ mathematics? बेसिक ऑपरेशंस के साथ ये ब्रांच ऑफ mathematics जो है ये डील करती है। फॉर एग्जांपल आपने किसी चीज़ को प्लस करना है, माइनस करना है, मल्टीप्लाई करना है, डिवाइड करना है या सो ऑन सो फोर्थ, ठीक है। तो डिफरेंट किस्म के जो आपके अरिथमेटिक ऑपरेशंस हैं, addition, subtraction, multiplication, division and बाकी भी, आप उनको यूटिलाइज करते हैं अरिथमेटिक के अंदर। तो algebra के अंदर अरिथमेटिक एक मेन चीज़ है, जो मेन ब्रांच है algebra के अंदर वो यूटिलाइज होती है, ठीक है। सो जब भी आप algebra की बात करेंगे you will talk about arithmetics as well. Arithmetics के सीखते सीखते हम जो अगली चीज़ देखेंगे अरिथमेटिक के साथ, दैट इज़ वेरिएबल। अब यहाँ पे मज़ा आने वाला है क्योंकि जो जिन्होंने पाइथन सीखी है उनके लिए आसानियाँ होने वाली हैं, जिन्होंने मेरे पुराने लेक्चर जो हैं पाइथन के इसी कोर्स के वो देखे हैं। बाय द वे ये कोर्स 6 मंथ्स के कोर्स का बेसिक पार्ट है, तो अगर आप डिस्क्रिप्शन में लिंक देखेंगे तो वहाँ पे आपको सारे के सारे लिंक्स और वेबसाइट के लिंक मिलेंगे जहाँ पे 6 माह का कोर्स आप टोटली data science और एआई का फ्री में कर सकते हैं। So the second part is called variable. Variable क्या होता है आपको भी पता है। कोई भी एक mathematical phrase that contains number, very, uh, sorry, a symbol और often a letter that presents an unknown number. For example मैं यहाँ पे कहता हूँ कोई भी सिंबल से, फॉर एग्जांपल मैं यहाँ पे आई लिख देता हूँ, ठीक है, इस तरीके से, या मैं कह देता हूँ एक्स, ठीक है। अगर हमारे पास सिंबल हो और वो एक अननोन नंबर को शो कर रहा हो तो हम उसको वेरिएबल कहते हैं, ठीक है। हमें नहीं पता कि यहाँ पे क्या आता है। इसकी मिसाल मैं आपको देता हूँ। फॉर एग्जाम्पल यहाँ पे 5 plus x is equal to 10, मैं यहाँ पे अगर कहता हूँ फाइंड एक्स, तो ये हमारे पास एक वेरिएबल है, एक्स इज अ वेरिएबल। तो वेरिएबल हमारे पास किस तरीके से आएगा? वेरिएबल हमारे पास इस तरीके से आएगा कि हम किसी एक अननोन वैल्यू को डोनेट करें किसी सिंबल से या एक लेटर से, ठीक है, that represent an unknown number. जो भी अननोन नंबर है जो हमें नहीं पता, जिसको हमने फाइंड करना है, उसको हम वेरिएबल बोल देते हैं, ठीक है। सो एक्स यहाँ पे वेरिएबल होगा। दो टर्म्स हमारे पास आ गई। Third one is expression. Expression, expression का मतलब ये नहीं है कि आप हंस के दिखा दें और आप कहें कि ये भी एक एक्सप्रेशन ही है। Expression is, expression is something different. से फॉर एग्जांपल आपके पास कोई भी एक इक्वेशन लिखी गई है, तो जब आप इक्वेशंस की बात करते हैं तो तब उस वक्त आपके पास डिफरेंट किस्म के एक्सप्रेशंस जो हैं वो भी आते हैं। एक्सप्रेशंस किस तरीके से लिखे जाते हैं, just give me one second. Expressions लिखने के लिए आपको काफ़ी चीज़ों का जो ख्याल है वो रखना पड़ता है। ओके, मेरे पास यहाँ पे पेन टैबलेट का जो सिस्टम है वो थोड़ा सा डिस्टर्ब हो गया, but it's fine, I will make it clear in a minute, just in a minute. Yes, now it's working. तो एक्सप्रेशन हमारे पास क्या होते हैं, मैं आपको एक एक्सप्रेशन लिख के दिखाता हूँ, फिर इसके बारे में हम बात करते हैं। यहाँ पे एक मैं एक चीज़ लिखता हूँ, थ्री एक्स प्लस टू, ये मेरे पास एक एक्सप्रेशन है, थ्री एक्स प्लस टू या फाइव एक्स प्लस वन, ये मेरे पास एक एक्सप्रेशन है। एक्सप्रेशंस क्या होते हैं? अ मैथमेटिकल फ्रेज, यानी कि जैसे हम इंग्लिश में लिखते हैं ना, इंग्लिश की कोई फ्रेज हो, I am अम्मार, ठीक है, ठीक है, ये मैंने अपना नाम लिख दिया, ये मेरी इंग्लिश की फ्रेज़ है। इसी तरीके से आपको पता है जब हम mathematics की कोई फ्रेज़ लिखें तो उसके अंदर आपके पास अगर नंबर्स हैं सिर्फ, तो ये आपके पास बेसिकली नंबर थ्योरी के कॉन्सेप्ट या अरिथमेटिक्स के आ जाते हैं। अगर इसी के साथ ही हम कोई वेरिएबल अटैच कर दें, यानी कि लेटर्स या सिंबल, तो ये हमारे पास मैथमेटिकल एक्सप्रेशंस होते हैं। सो मैथमेटिकल एक्सप्रेशंस क्या होते हैं? ऐसी mathematical phrase that contains numbers, variables and operators. अब यहाँ पे पाँच जो है हमारे पास ये है नंबर, एक्स हमारे पास क्या है, ये है सिंबल या लेटर, लेटर है इस वक्त, सिंबल होगा तो वो कोई और चीज़ हो जाएगी, मतलब लेटर, एंड then ये हमारे पास अरिथमेटिक ऑपरेटर है, ऑपरेटर, ठीक है, और फिर नंबर है। तो नंबर, लेटर और अरिथमेटिक ऑपरेटर्स के साथ जो चीज़ मिलके बनती है उसको हम एक्सप्रेशन कहते हैं। और algebra जो है इसकी मेन किस्म ये है कि आप एक्सप्रेशंस जो हैं उनके थ्रू mathematics को रिजॉल्व करते हैं। तो ये आपके पास एक एक्सप्रेशन है, जब भी आप एक्सप्रेशन की बात करते हैं then you deal with algebra, uh, या algebraic equations inside the expressions. अब इसके अलावा अगर एक्सप्रेशन आपके पास कुछ इस तरीके से है तो एक और बड़ी इंपॉर्टेंट टर्म आपके पास आती है। हमने तीन अभी तक टर्म्स देखी हैं। पहली टर्म क्या है, arithmetic, second one is variable, third one is expression. Arithmetic क्या मैंने आपको बताया, कोई बेसिक ऑपरेशन जो हम करते हैं, प्लस माइनस एक्स, अम, या आपके पास कोई भी जो डिवीजन है, ठीक है, प्लस माइनस एक्स का, एक्स का मतलब ये नहीं है कि एक्स है, ये बाय द वे ये मल्टीप्लिकेशन है, ये डिवीजन है। सो वेरिएबल के अंदर आपके पास कोई भी अननोन नंबर की क्वांटिटी को जो आप सिंपल से साथ शेयर करते हैं, अ, शो करते हैं, एंड एक्सप्रेशन इज अ कॉम्बिनेशन और a joint collaboration, I would say, in other words number of number, letter and arithmetic operator. But एक हमारे पास जो चौथी टर्म आती है दैट इज कॉल्ड इक्वेशन। इक्वेशन कब बनती है हमारे पास? जब हम क्या करते हैं, a mathematical statement, a mathematical statement, statement, ऐसी स्टेटमेंट जो मैथमेटिकल स्टेटमेंट हो, तो इसका मतलब है इसमें नंबर्स भी होंगे, इसमें ऑपरेटर्स भी होंगे, यानी कि प्लस माइनस भी होगा, प्लस इसमें वेरिएबल्स भी होंगे, और इन तीनों को मिला के आपका क्या बनता है, एक्सप्रेशन। ऐसी चीज जिसमें दो एक्सप्रेशन एक दूसरे के इक्वल्स हों, यानी कि इक्वल टू लगा के हम एक्सप्रेशन टू यहां पे लिख देते हैं, टू एक्सपोनेंट नहीं, ये एक्सप्रेशन है, ठीक है। तो मतलब ये कि जब मेरे पास ये फाइव एक्स प्लस वन थी, अगर मैं इसी को यहां पे लिखूं five x plus one इक्वल टू, जब मैं इक्वल टू लगाऊंगा तो मेरे पास जो इसके राइट हैंड साइड पे कोई भी वैल्यू आएगी लाइक 12, तो मेरे पास दो मैथमेटिकल एक्सप्रेशन हो गए हैं। से फॉर एग्जांपल ये मेरे पास एक एक्सप्रेशन हो गया, ये दूसरा हो गया, तो इनके दरमियान जब इक्वल टू का निशान आ जाएगा यानी कि बराबर है 12 के, तो एक्स को आपने फाइंड आउट करना है, ठीक है। तो आपको पता चल गया यहीं पे अगर जब आप एक्स को फाइंड आउट करेंगे तो it should be something which is kind of, uh, plus, uh, one and equal to making 12। तो इसको हम रिजॉल्व नहीं करते, लेकिन अभी के लिए आपको मैं बता देता हूँ कि इक्वेशंस क्या होती हैं जब आपके पास इक्वल टू का साइन आ जाता है। और अक्सर औकात आपका एक्सप्रेशन यहाँ पे भी होता है, ठीक है। सो आप दो वेरिएबल्स भी यूज़ कर लेते हैं, प्लस थ्री यहाँ पे भी एक्सप्रेशन होगा, एक्सप्रेशन यहाँ पे भी होगा, यानी कि expression 1 equal to expression 2। तो ये आपके पास बेसिकली एक इक्वेशन बना देता है। और एक अगली एक टर्मिनोलॉजी आप यूज़ करते हैं number 5, which is called solving these equation या सॉल्व इक्वेशन, सॉल्विंग द इक्वेशंस, ठीक है। जब भी आप इक्वेशंस की बात करते हैं then you also resolve these equations, तो आप क्या करते हैं, किसी भी अननोन वैल्यू को यानी कि वेरिएबल को आप फाइंड आउट करते हैं, ठीक है। तो हमारे पास ये कुछ की टर्म्स होती हैं algebra में यूज़ होती हैं, मैं आपको बारी बारी दोबारा से बता देता हूँ। First one is arithmetic, second one is variable, third one is expression, and the fourth one is equation, fifth one is solving the equation. तो ये कुछ इस तरीके से हमारे पास डिफरेंट किस्म की टर्मिनोलॉजीज चलती हैं which helps us to identify कि हम किस तरीके से डिफरेंट किस्म के अलजेब्रिक ऑपरेशंस या अलजेब्रिक इक्वेशंस को रिजॉल्व कर सकते हैं using the part of algebra. अब अगर मैं डेफिनेशन पे आपको वापस लेके जाऊं, अब आपको ज़्यादा समझ आएगी कि algebra is a branch of mathematics that uses symbols, जो आपको पता लग गया कि सिंबल्स क्या होते हैं, लेटर्स क्या होते हैं, ये बेसिकली वेरिएबल्स हैं दोनों, symbols and letters are variables, to represent number and quantities in formula and equation. Formula मैंने आपको बता दिया which are expressions and equations. It's like a puzzle where you find an unknown value, जो सॉल्विंग का स्टेप था। तो इस तरीके से आपको algebra की समझ आ गई होगी कि algebra किस तरीके से हमारे पास जो है वो काम करता है। अब इससे आपको समझ आ गई कि algebra का कितना रोल है। अभी आपको मैं वही बताने वाला हूँ कि कितना ज़्यादा algebra इंपॉर्टेंट है।